अरे तो दो हजार चौबीस आ ऐसन होई वाह।
मैं कहना चाह रहा हूं इस बिहार की सरकार से, ए नीतीश बाबू, ए तेजस्वी, ये मनीष कश्यप तो हर सरकार गिरा देगा, देखते रहो। और तुम जैसे भ्रष्टाचारियों को जेल में भेज के जेल में सड़ोगे। तुम ही वही हो ना जो आनंद मोहन जैसे हत्यारे को कानून बदल के बाहर कर देते हो, और मनीष कश्यप के लिए आपके पास कोई कानून नहीं है।
नेता अगर चुनाव लड़ते हैं तो सौ बात, एक हजार बात झूठ बोलते हैं और एक हजार झूठी खबर फैलाते हैं, हम ये करेंगे ये करेंगे, उनके उनको क्यों नहीं जेल में डाला जाता है?
और इस देश में मनीष कश्यप को चाहने वाला हर एक इंसान देश को सर्वोपरि रखता है, बिहार उसके लिए सर्वोपरि।
इसलिए नहीं कि ताकि धर्म के अनुसार, इसलिए आम पब्लिक, मजदूरी, किसान, शिक्षक वर्ग, ये जितनी परेशानी है ये सब दूर हो जाएंगे। मनीष भैया बनेंगे। मनीष भैया जिंदाबाद, मनीष भैया जिंदाबाद।
एक ऐसा लड़का जो बिहार को ब्रांड बिहार और बिहार को बेहतर बिहार करने में लगा था और बढ़ती लोकप्रियता उसकी देख करके ये नेताओं को रहा नहीं गया कि उस पर फर्जी मुकदमा कर दिया गया।
मनीष कश्यप के लिए आयोजित रैली में क्या हुआ खास? मनीष के लिए आयोजित रैली कितने दिन चलेगी? मनीष के समर्थकों का एक जून से है कुछ खास प्लान। क्या है मनीष के समर्थकों का प्लान टू? क्या इस प्लान टू से मनीष आएंगे जेल से बाहर? गोपालगंज से आए समर्थकों ने बिहार सरकार को जमकर लगाई लताड़। मनीष की मां और भाई भी पहुंचे मनीष के समर्थन रैली में। बताऊंगी आपको पूरी कहानी, बने रहिए वीडियो के अंत तक। इस वीडियो के अंत तक और भी बहुत कुछ है खास। पूरी इनसाइड स्टोरी जानने के लिए चलते हैं हमारे खास शो के सफर पर। नमस्कार, आप देख रहे हैं indi times और मैं हूं आपके साथ बबली। इस शो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आप सभी को नए वीडियोस और नए प्रोग्राम्स की नोटिफिकेशन मिल जाए। एक खास बात, indi times को इतना सारा प्यार देने के लिए शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया, क्योंकि आप सभी तो हैं जो हमारे हौसलों को उड़ान देते हैं, तभी तो हम हर रोज कुछ नया और अच्छा दिखाने की कोशिश में लगे रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सफर।
मनीष कश्यप को जेल से बाहर निकालने के लिए आज से उनके समर्थकों ने समर्थन रैली का आगाज कर दिया है। हालांकि आज की रैली सिर्फ एक दिन की रही, लेकिन एक जून से ये रैली लंबी चलेगी। यानी कि एक जून से होने वाली रैली मोतिहारी से होते हुए हर गली हर मोहल्ले से गुजरकर हर एक जिले में जाएगी, फिर पटना पहुंचकर रैली समाप्त हो जाएगी। पटना में बिहार के सी एम नीतीश कुमार और बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को मनीष कश्यप के मामले में एन एस से हटाने और पूरे मामले की फिर से जांच कराने के लिए ज्ञापन सौंपा जाएगा। मनीष कश्यप के लिए आयोजित समर्थन रैली में एम एस कॉलेज पर भारी संख्या में युवा पहुंचे और बिहार सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की।
कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जमाना। मनीष कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जमाना। जेल का ताला टूटेगा, मनीष कश्यप छूटेगा। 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 मनीष कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जमाना। मनीष कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जमाना।
उन्होंने कहा कि हम भले ही शांतिपूर्ण लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन मनीष कश्यप के लिए अंतिम सांस तक लड़ते रहेंगे। मनीष के समर्थकों ने कहा कि मारेंगे नहीं, लेकिन मानेंगे भी नहीं।
समझ लीजिए कि मनीष के लिए भावुक मन हो जाता है कि एक ऐसा लड़का जो बिहार को ब्रांड बिहार और बिहार को बेहतर बिहार करने में लगा था और बढ़ती लोकप्रियता उसकी देख करके ये नेताओं को रहा नहीं गया कि उस पर फर्जी मुकदमा कर दिया गया। ये ये दुर्भाग्य है बिहार के लिए।
अच्छा अच्छा, मनीष कश्यप ने बिहार के लिए जो कुछ भी किया वो बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन सरकार ने मनीष कश्यप के साथ जो किया उस पर आप क्या कहना चाहते हैं?
तेरी लाठियों और गोलियों से कत्ल हुए मेरे यार सब, उनकी यादों में दिलों को बर्बाद रखा जाएगा। और समझ लीजिए सब कुछ याद रखा जाएगा। और ये लिखा जा रहा है इतिहास के पन्नों में कि जब जब लोकप्रियता युवाओं की बढ़ रही है तब तब सरकारों ने युवाओं का प्रतिभा और युवाओं पे कुठाराघात करने का काम किया है। तो हम कहना चाहते हैं उन सरकारों से कि हम मुखरता से लड़ने वाले लोग हैं, हम लोग भगत सिंह को मानने वाले लोग हैं और हम लोग लड़ेंगे, उस समय तक लड़ेंगे जब तक हमारा भाई जेल से बाहर नहीं निकल जाता है।
रैली निकालने से पहले की तस्वीरें आपको दिखाती हूँ। जब रैली निकालने की तैयारी चल रही थी उस दौरान मनीष कश्यप के समर्थकों ने कहा कि ये सत्याग्रह है और आज से सत्याग्रह सभा की शुरुआत हुई जो आज शाम को खत्म हो जाएगी, लेकिन एक जून से होने वाली पद यात्रा लंबी चलेगी।
सभी भाई लोग अभी आधा घंटे के अंदर सब लोग इकट्ठे हो जाएंगे और जो भी इधर उधर लोग हैं सभी से आग्रह है कि एम एस कॉलेज के फील्ड से हम लोगों को टाउन थाना होते हुए निकलना है हम लोग को नरसिंह के मंदिर के आसपास। तो सभी से आग्रह है कि जल्द से जल्द आप लोग पहुंचने का काम करें और जो, जो भी चीज़ है यह सत्याग्रह है और हम लोग को सभा ही करना था, लेकिन हम लोगों ने रैली का परमिशन ले लिया है और सुरक्षा का भी परमिशन हम लोगों ने लिया है और सब हम लोग को मिला है। बहुत प्रशासन का इसमें बहुत अच्छा योगदान रहा है।
हम्म
प्रशासन के यहाँ के जितने भी प्रशासनिक पदाधिकारी है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, वो एस डी ओ साहब हो, चाहे एस पी साहब हो, चाहे डी एम साहब हो, सबका हम तहे दिल से धन्यवाद देना चाहते हैं कि उन लोगों के द्वारा हमें परमिशन मिला है। और जो भी चीज़ है कि प्रशासनिक व्यवस्था की तरफ से बहुत अच्छा हम लोग को सब।
यानी कि प्रशासन
गांधी जी ने कहा था कि आपको लाठी चलाना है लाठी चलाइए, गाली देना है गाली दीजिए, मारना है मारिए, हम चलते रहेंगे, हम चलते रहेंगे।
चलते रहेंगे,
धकिया के गिरा दीजिएगा, फिर उठेंगे, गर्दा उर्दा झाड़ लेंगे, फिर चलते रहेंगे, पहुँचबे करेंगे।
यानी कि मंजिल तक पहुंचना ही है चाहे किसी भी सूरत में।
भैया हम हम गांधी जी को मानते हैं, साथ साथ विवेकानंद जी के स्लोगन को भी याद रखते हैं कि चलते रहो।
हम्म हम्म
क्या है स्लोगन जी भाई, ये बताइएगा आप, हम नहीं बोलेंगे।
हम्म
विवेकानंद जी ने क्या कहा था किसी को याद नहीं है? नहीं, उठो जागो और जब तक लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होती है चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो।
मनीष कश्यप के फैंस मनीष कश्यप के लिए आयोजित समर्थन रैली के लिए छब्बीस मई की शाम से ही मोतिहारी के एम एस कॉलेज पर जुटने शुरू हो गए थे, जिस दौरान मनीष के फैन ने बिहार सरकार को जमकर खरी खोटी सुनाई।
मनीष कश्यप की लड़ाई पूरे बिहार को समझा देगी, बिहार की सरकार को हिला देगी, उसके तख्त को हिला देगी जो तीन पैरों की कुर्सी है। अब मुझे लगता है कि ये तीन पैरों की कुर्सी बहुत जल्द टूटेगी और ये सरकार जमीन पे गिर के धराशाह हो जाएगी और नई सरकार का गठन होगा बिहार में जो जनता चाहती है। मनीष कश्यप एक निर्दोष व्यक्ति, मनीष कश्यप को क्या लेना था, एक बेचारा पत्रकार जो इंजीनियरिंग छोड़ के अपना पत्रकारिता करता हुआ घूमता था बिहार में। क्यों? क्योंकि वो देख रहा था बिहार में भ्रष्टाचारी घूम रहे, भ्रष्टाचारी सरकार में बैठे, जो कि नल नल बनना होता था, नल के आधे पैसे सरकार के मंत्रियों के जेब में और आधे पैसे का काम होता था तो उसमें काम होगा। सरकारी स्कूल देखते थे खंजर हुआ पड़ता था, स्कूल में पढ़ नहीं पाते थे बच्चे, बाहर तिरपाल पे बैठ के पढ़ते थे। तो ये बिहार सरकार थी। अगर मनीष कश्यप ने उसे उजागर करने का काम किया तो बिहार सरकार तिलमिला गई।
दिल में बसता है, इनके दिल में बसता है।
जी।
और यही कारण है कि मनीष कश्यप के लिए आज यहाँ पर लोग एकत्रित हुए हैं। जिस दिन मनीष कश्यप के भाई के साथ और आ, मैं बैठकर रात में चार बजे इन तमाम विषयों पर बात कर रहा था, मुझे उम्मीद नहीं थी कितने लोग आ जाएंगे।
जी। इतने लोग आएंगे।
हम लोग सोच रहे थे कैसे सफल बनाया जाए। उन्होंने कहा हम अड़तीस जिले में जाएंगे, हमने कहा हम आजाद हैं तो अड़तीस जिले में आपका हम लोग पूरा समर्थन करेंगे और मनीष कश्यप के साथ, मनीष कश्यप के लिए दुआ यात्रा में आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहेंगे। और आज जब ये देखा तो हमें लगा कि सच में अड़तीस जिले में इससे भी ज्यादा समर्थन होने वाला है।
जी होने रही है सर।
देखिए, न्यायपालिका, इस देश की न्याय पद्धति पर हमको भी भरोसा है।
हाँ
मनीष जी जाते जाते बोले थे कि हमको भी भरोसा है, न्याय मिलेगा, आज नहीं कल मिलेगा, देर मिलेगा, दुरुस्त मिलेगा, लेकिन मिलेगा जरूर।
जी, आपको न्याय मिल गया है तो मनीष कश्यप को न्याय देने में लेट क्यों हो रहा है?
हाँ, सिलसिला चल गया है, न्याय न्याय मिलने का सिलसिला जो है शुरू हो गया है।
जी राकेश।
मनीष कश्यप की मां ने रैली से पहले मनोकामनेश्वर महामंदिर में पूजा अर्चना की, जिस दौरान मनीष कश्यप के फैंस का हुजूम देखने को मिला। मनीष के समर्थकों की भीड़ इस बात की तस्दीक कर रही थी कि मनीष के चाहने वाले कितने हैं और इनकी संख्या देखकर बिहार के डेप्यूटी सी एम साहब तेजस्वी यादव की चिंता बढ़नी लाजमी है। रैली के लिए मनीष के छोटे भाई करण भी अपनी मां के साथ मंदिर में मौजूद थे।
मनीष कश्यप की मां जो है आ गई है, देख सकते हैं मोतिहारी में, और रैली में जो है शामिल होने के लिए।
मंदिर में जहाँ रैली बैठे वहाँ पे हम लोग समापन करेंगे, सबको बारी बारी से।
चलिए, तमाम तैयारियां यहाँ पे हो चुकी है और मनीष कश्यप की माँ भी यहाँ पे पहुंच चुके हैं तमाम कुछ बातों को लेकर के। और जैसे जैसे यहाँ की तमाम खबरें आप तक तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और ये काफिला महज चंद मिनटों में
चलिए,
और वहाँ से तमाम कुछ बातों को
देख सकते हैं यहाँ पे जो भीड़ आप लोग देख सकते हैं मनीष कश्यप की माँ के।
जिस तरीके से एन एस ए हटाने के लिए लगातार एन एस ए हटाने के लिए लगातार जो है मनीष कश्यप की मां उसके भाई लगातार एफर्ट डाल रहे हैं। इससे स्पष्ट होता है कि मनीष कश्यप देखिए किस तरीके से विजुअल दिखाइएगा, एक बार तस्वीर दिखाइए किस तरीके से लोग जो है मनीष कश्यप के समर्थन में खड़े होकर के यहाँ पे नारे लगा रहे हैं।
भाई अनिकेत रंजन जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। मनीष कश्यप जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। भाई मनीष कश्यप जिंदाबाद, प्रशांत सिंह जिंदाबाद।
ये मनीष कश्यप जी के भाई
जितना भी मीडिया बंधु हैं जो हमारे रैली में आए हैं, एकत्रित होकर एक लाइन में चलने का कष्ट करें।
निकल चुका है मोतिहारी में, एम एस कॉलेज से रैली निकला गया है।
आज का जो ये सत्याग्रह चंपारण से सत्याग्रह आंदोलन अनिकेत भाई द्वारा निकाला गया है मनीष कश्यप के रिहाई के लिए।
मनीष कश्यप जी के ये समर्थन में रैली निकाला गया है।
उनको मनीष कश्यप जिंदाबाद, मनीष कश्यप तुम मत घबराना, अनिकेत रंजन जिंदाबाद, मनीष कश्यप तुम मत घबराना। जो भी हमारे रैली में आए हुए भाई हैं, एक तरफ रोड पे चलने का काम करें, अपना डिसिप्लिन से चलिए, एक तरफ चलिए। जो भाई हमारे रैली में जुड़े हुए हैं वो एक लाइन में चलिए, आने जाने वाले लोग को भी रास्ते दीजिए। मनीष कश्यप जिंदाबाद, अनिकेत अनिकेत रंजन जिंदाबाद। सारे युवाओं का तहे दिल से धन्यवाद जो इस रैली में आकर इस यात्रा को आपने सफल बनाने का काम किया है।
तो वहीं मनीष कश्यप के समर्थन में बिहार के अलग अलग राज्यों से युवा यहां पहुंचे थे। क्या कहना है युवाओं का, चलिए आपको दिखाती हूँ।
मत घबराना, तेरे पीछे सारा जमाना, मनीष कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जमाना, जेल का ताला टूटेगा, मनीष कश्यप छूटेगा, मनीष कश्यप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मनीष कश्यप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, भारत कश्यप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, भारत कश्यप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद।
जेल है, उन्नीस दिन जेल में हम भी रहे हैं। सच के लिए आवाज उठाइएगा जेल जाना पड़ेगा। असली पत्रकार वही होगा जो जेल जाएगा, यही मानते हैं।
जो डरेगा वो
डरेगा तो फिर वो चाटेगा और कुछ, और उसमें क्या कहेंगे, जो चाटने वाला होता है वही डरता है।
एकदम निष्पक्ष तरीके से,
निष्पक्ष काम कीजिए, सच्चा काम कीजिए। सच्चा काम करिएगा तो आपके ऊपर आरोप लगेगा, जेल जाइएगा, लेकिन आरोप सिद्ध नहीं होगा। मनीष कश्यप का भी नहीं होगा, वो भी बाहर आएंगे।
भाई जनता यहाँ पे उत्साह है, दो हजार तेईस से चौबीस का लोग इंतजार कर रहा है। स्पष्ट बिहार की जनता बोल रही है सबकी बार बिहार का जनता निकाली खीस आवे तो दो हजार चौबीस ऐसा होई स्वाहा। स्वाहा सुना है कि नहीं? कब होता है स्वाहा?
स्वाहा जब पूजा पाठ होता है,
समाप्ति होता है तब होता है स्वाहा।
पूजा के पूजा के अंत में स्वाहा होता है।
हाँ, तो यहाँ के लोग समाप्ति करना तैयार है। ये लोग बहुत बड़े ब्रांड है हिंदुस्तान, ये सब बहुत बड़े ब्रांड है।
जी हाँ,
मनीष कश्यप का साथ राजनीतिक शिकार हुआ है, ठीक है। आपने देखा होगा हिंदुस्तान, दैनिक जागरण, अमर उजाला, इन लोगों ने छापा हुआ था बर्बरता की हद पार हो रही है तमिलनाडु में। लेकिन वही मनीष कश्यप दिखाते हैं तो उनके ऊपर एफ I R हो जाता है, केस हो जाता है, एन एस ए लग जाता है और आनंद फानन में कुर्ती जब्ती के साथ में वो समर्पण भी करते हैं तो एन एस ए लगा कर भी जेल में बंद है।
अच्छा, पप्पू यादव उनका मतलब पहले सपोर्ट करा तो वो उनका विपक्षी बन गया, ऐसा क्यों क्यों हुआ ऐसा क्यों?
अब हमें भी समझ में नहीं आ रहा है। वो वीडियो उनका देखे हुए थे, वो बोले हुए थे मनीष कश्यप बोले हुए थे तो लड़का के दो लाख रुपया दे दिए।
अच्छा।
हम लोग जितना पत्रकार हैं चले उनके पास में, कितना लोग के दिए हैं जी, फोन करके पूछते हैं केने का घटना भइल बा, केने का भइल बा। कोई पप्पू यादव का यहाँ पे कोई भी पत्रकार पिछलगुआ चमचा नहीं है।
चलिए आपकी मुलाकात मनीष की एक फीमेल फैन से कराती हूँ, जो खास तौर से भागलपुर से इस रैली में भाग लेने आई हैं।
हम इतने बड़े हो गए, आज तक तो कभी ऐसा हाल नहीं देखे थे किसी पत्रकार का जो उनके साथ में हो हो रहा है। उनके घर घर को पूरी तरह से तोड़ दिया गया है। उनकी माँ का रो रो करके बुरा हाल रहता है, उनके भाई को रोते हुए देखते हैं, कितना खराब लगता है। मनीष जी जब जेल जा रहे थे तो वो बोले थे कि मैं जेल जा रहा हूँ, लेकिन मेरी माँ का ख्याल आप लोग रखिएगा, इसलिए हम उनकी माँ के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। रमजान के समय में थी मतलब मेरी कुछ फ्रेंड मुस्लिम लोग हैं, तो हम उसको बोले थे कि नमाज़ पढ़ो तुम लोग मनीष जी के लिए। हम लोग तो मंदिर में जाते ही हैं पूजा करने के लिए, तो वो लोग नमाज भी पढ़ी थी और हम लोग रामनवमी सब में पूजा पाठ भी किए थे अच्छे से मनीष जी के लिए। धैर्य रखिए, आपका बेटा जेल से जरूर आएगा और एक मनीष कश्यप जेल में है, लेकिन लाखों मनीष कश्यप आपके अभी सामने खड़े हैं और आपको जो है ना टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। जिस समय ये क्या कहते हैं, हम उस न्यूज़ चैनल का नाम लेना नहीं चाहेंगे, मेरे से आया था इंटरव्यू लेने के लिए, लेकिन वो न्यूज़ रास्ते में ही गायब हो गया क्योंकि उस मीडिया को खरीद लिया यूनिवर्सिटी ने, ठीक है। और जब मनीष कश्यप वहाँ पे आया तो उन्होंने एक रुपया नहीं लिया है किसी से न्यूज़ बनाने के लिए। उनका ये ईमानदारी, उनका वफादारी को देख करके जो है ना आज बच्चा बच्चा उनके लिए रोता है।
चलिए आपको रैली की कुछ तस्वीरें और मनीष के फैन की भीड़ का नज़ारा दिखाती हूँ। हर तस्वीर बहुत कुछ कहती है और ये तस्वीर भी इस बात का उदाहरण है कि मनीष ने जैसे लोगों के लिए आवाज़ उठाई और लोगों का सहारा बने, वैसे ही आवाम अब मनीष का साथ दे रही है।
इसके लिए ही मनीष कश्यप को अंदर डाल दिया गया कि वो किसी को जाति पार्टी का ये भेदभाव न बताए और ये लोग जाति पार्टी में बटे रहे और हम राजा बन के हमारे जैसे पूर्वजों से राज करते लोग आ रहा है, हमारे बच्चे भी राज करें, हम भी राज करें, इसी के लिए लगे हैं। और इसी के लिए कोई फेक वीडियो, कोई फेक न्यूज नहीं है। मैं इसको एक सौ एक परसेंट गारंटी देता हूँ, कोई फेक न्यूज, कोई फेक वीडियो नहीं है। नेता अगर चुनाव लड़ते हैं तो सौ बात, एक हजार बात झूठ बोलते हैं और एक हजार झूठी खबर फैलाते हैं। हम ये करेंगे ये करेंगे, उनके उनको क्यों नहीं जेल में डाला जाता है, उनके ऊपर क्यों नहीं एन एस ए लगाया जाता है? ये झूठी न्यूज एक बहाना है। और मनीष कश्यप पर एन एस ए और मनीष कश्यप को जेल में लाने के लिए ये किसी को जागरूक ना करे, शिक्षित ना बनाए और ये जाति पार्टी में बटे रहे और हम इस पे राज करते रहे, बिहार को बर्बाद करते रहे।
पलटू चाचा, नीतीश चाचा भी पूरे रूप से डरे हुए हैं, वो भी उनको भी डर समाया हुआ है, इसलिए उन्होंने मिलकर और साउथ इंडिया के वहाँ का जो गवर्नमेंट है इनके फेवर में दोनों मिलकर एक बहुत बड़े साजिश किए हुए हैं। और जबकि देखिए सच पर अर्जित हो सकता है लेकिन हार नहीं सकता है। बहुत जल्द हमारे भैया जेल से निकलेंगे और सरकार भी बनेगा, उन्हें पूरे सपोर्ट हो जाए। बाबा भी आ गए तो भैया भी आ जाएंगे। मनीष भैया जिंदाबाद।
मनीष कश्यप की रैली में मनीष के समर्थकों और उनके फैंस का जमावड़ा देखकर हर कोई हैरान है। आज तक किसी भी पत्रकार के लिए ऐसी भीड़ और जनसैलाब देखने को नहीं मिला। आप सोचिए, अगर मनीष कश्यप ने दो हज़ार चौबीस और दो हज़ार पच्चीस में किसी पार्टी को समर्थन कर दिया या फिर अपनी पार्टी का ऐलान कर चुनाव दो हज़ार पच्चीस में लड़ेंगे तो बिहार का राजनीतिक समीकरण क्या होगा।
तो मनीष कश्यप की लेकिन बात कर रहे हैं आप।
मनीष कश्यप वो मनीष कश्यप था, मैं मनीष कश्यप की बात नहीं कर रहा हूं, मैं उस राष्ट्रवादी विचारधारा की बात कर रहा हूं, उस सनातनी विचारधारा की बात करता हूं। जब अंकिता को पेट्रोल डाल करके दुमका में जला दिया जाता है, यही मनीष कश्यप वहां पहुंचता है और लोगों तक बात को पहुंचाता है और सरकार से गुहार लगाता है, नरेंद्र मोदी को चैलेंज करके बोलता है कि एक बार ट्वीट बहन अंकिता के लिए कर दीजिए। यही फिर पैंती भी पहुंचता है बिहार में आपका, जहां शकील के द्वारा जो अशोक यादव की पत्नी का स्तन तक काट दिया जाता है, वहां भी वो आवाज बन उठता है। मैं भी वहां जाता हूँ और सात दिन का भूख हड़ताल मैं करता हूँ। मैं भी निरंतर लव जिहाद पे बराबर कदम उठाता हूँ। कोई ये नहीं कह सकता है अमन कुमार को कि लव जिहाद पे आवाज नहीं उठाता है। आप मेरे फेसबुक पेज में जाकर के देख लीजिए, मैं निरंतर लव जिहाद पे काम करते रहता हूँ। चाहे गौ तस्कर गौ तस्करी का मामला हो, चाहे जो भी सनातन संस्कृति को कुठाराघात होता है, मैं बार बार आवाज उठाता उठाता हूँ। चाहे जितने भी फिल्म फिल्म बनते हैं बॉलीवुड के, जो भी हमारे सनातन संस्कृति के खिलाफ बनते हैं, उसका मैं विरोध प्रदर्शन करता हूँ, बाइकआउट करता हूँ। और सारा वीडियो मेरे ट्रेंड में, ऑल इंडिया ट्रेंड जिहाद हो गया है।
अच्छा आप
कोई तो देखो, कोई तो बचाओ, कोई तो सहारा बनो। वो मनीष कश्यप था जो जा करके सड़कों को दिखलाता था, सड़कों के बीच के पोल को दिखलाता था कि कल इस पे होने वाले जो एक्सीडेंट है उसका जवाबदेह कौन है। बीच सड़क पे
अच्छा तो ये ये कहाँ तक उचित है कि एक पत्रकार सरकार को चुनौती दे देगा कि तुम्हारा सरकार गिरा देंगे?
देखिए, सरकार को चुनौती उसने क्या दिया नहीं दिया, मैं उस फाइट को सुना नहीं हूँ, इसलिए मैं कोई इस पर टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। हाँ, आपके चैनल के माध्यम से मैं ये जरूर कहना चाहूँगा, जो भी राष्ट्रवादी विचारधारा है, चाहे वो सनातन विचारधारा हो या राष्ट्रवादी विचारधारा हो, जिस प्रकार से कोई भी पत्रकार राष्ट्रवादी विचारधारा के तहत कार्य करेगा, राष्ट्र में बात करेगा, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने वाले खिलाफ बोलेगा, मैं उसके साथ खड़ा हूँ।
कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। अपनी आवाज हमारे फेसबुक पेज पर भी उठा सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है indi times, page को लाइक और फॉलो करें और अपनी आवाज बुलंद करें। नमस्कार।